来个好吃的，不一样的。
जब बात अजीबोगरीब खाने की आती है तो हमारे जहन में सबसे पहला नाम चाइना का आता है। पर दोस्तों अभी तो आपने साउथ कोरिया में खाया जाने वाला खाना देखा नहीं है, क्योंकि इसे देखने के बाद आप चाइना को भी भूल जाएंगे। यहाँ दुनिया का सबसे घिनौना खाना खाया जाता है, जिसको खाना तो दूर की बात है, इसके बारे में सोचने तक से इंसान का मन खराब हो जाए। इसलिए आप अपना मन पक्का करके बैठना, क्योंकि इस video में ऐसे बहुत से दृश्य हैं जिन्हें देखना हर किसी के बस की बात नहीं है। पर उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिना एक पल की देरी किए फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सैंडी। दोस्तों सबसे पहले आप सुअर और गाय के खून से बनकर तैयार होने वाले इस अजीबोगरीब डिश के बारे में सुनिए, क्योंकि कोरियन लोगों के हिसाब से तो ये खाना उनकी संस्कृति का एक हिस्सा है जिसे उनके पूर्वज खाया करते थे। इस डिश को बनाने का प्रोसेस बहुत ही अलग है, क्योंकि सबसे पहले तो नूडल्स के अंदर गाय का खून डालकर उसे अच्छी तरह से मिला दिया जाता है। अच्छी तरह से नूडल्स में खून मिलाने के बाद उसमें नमक डाला जाता है और फिर कुछ समय बाद उसे वैसे ही छोड़ दिया जाता है। दूसरी तरफ चावल में चीज मिलाकर उसमें अलग अलग तरह की सब्जियों के छोटे छोटे टुकड़े डाले जाते हैं और फिर जो खून से बना हुआ नूडल्स होता है उसमें सब्जी और चावल को मिला दिया जाता है। जब ये सारी चीजें आपस में मिल जाती हैं तो इन्हें सुअर की नली में एक पाइप के जरिए कुछ इस तरह से भरा जाता है। दोस्तों इस पूरे मिश्रण को अच्छी तरह से नली में भरने के बाद उसे पानी के अंदर कुछ देर तक उबाल देते हैं और जब ये सारी चीजें पानी के अंदर पक जाती हैं तब ये खून से भरी अजीबोगरीब चीज बनकर तैयार हो जाती है। Donkey head. दोस्तों इस डिश को बनाने के लिए सबसे पहले तो जिंदा गधे को मारकर उसके सिर को बॉडी से अलग कर दिया जाता है और फिर उसके सिर में नमक, चीनी और सोया सॉस डालकर कुछ समय के लिए आग के ऊपर बर्तन के अंदर रखा जाता है। कुछ घंटों तक उसे इसी तरह पकाने के बाद ये बेहद ही अतरंगी डिश बनकर तैयार हो जाती है। और सबसे ज्यादा हैरान करने वाली चीज तो यह है कि गधे के सिर से बनी इस डिश को लोग साउथ कोरिया के कई सारे रेस्टोरेंट में सेलिब्रेशन के तौर पर खाते हैं। Stinky tofu. दोस्तों टोफू के बारे में आप लोगों ने सुना होगा और कई लोगों ने इसे खाया भी होगा, लेकिन साउथ कोरिया में बनने वाला स्टिंकी टोफू दुनिया के सबसे घिनौने खाने में शामिल होता है, क्योंकि इसके बनने का प्रोसेस बहुत ही ज्यादा अजीब है, जिसे बनाने के लिए सब्जी, दूध, मांस और समुद्र में रहने वाली मछलियों को कई दिनों तक स्टोर करके रखा जाता है। और जब ये सारी चीजें अच्छी तरह से सड़ जाती हैं तो इन सारी चीजों को आपस में मिक्स करके इनकी एक डिश तैयार की जाती है, जो कि इतनी बदबूदार और अजीब होती है कि साउथ कोरिया के लोग भी इसे खाने से डरते हैं। हालांकि कुछ सिरफिरे लोगों का कहना है कि इस टोफू को खाने से शरीर में बीमारियों से लड़ने की क्षमता बढ़ती है। अब ये कितना सच है ये तो हमें नहीं पता, लेकिन हाँ एक बात तो पक्की है, अगर इसे हमारे जैसे नॉर्मल इंसान ने खा लिया तो उसे पक्का डॉक्टर के चक्कर लगाने पड़ेंगे। बोसिनटैंग।
ये डिश जितनी फैंसी सुनाई दे रही है उतनी घिनौनी है, क्योंकि बॉसिन टैंग और कुछ नहीं बल्कि कुत्ते के मांस से बना हुआ सूप है। हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। जिन कुत्तों को हम इंसान अपना सबसे बड़ा दोस्त समझते हैं, उन्हीं कुत्तों की बलि देकर ये साउथ कोरियन लोग इसे सूप के रूप में बड़े चाव से पी जाते हैं। सबसे पहले तो कुत्ते का मांस लेकर इसमें सोया सॉस, नमक, चीनी और कुछ स्पेशल मसाले के साथ पानी मिलाकर कुछ समय के लिए पकाया जाता है और फिर ऊपर से कुछ सब्जियां डालकर कुछ ही मिनटों में कुत्ते के मांस से बनने वाला सूप तैयार हो जाता है। वैसे दोस्तों, इस घिनौने सूप से याद आया कि आपके हिसाब से चाइना और साउथ कोरिया में कौन सा देश सबसे ज्यादा अजीबोगरीब चीजें खाता है? अपना जवाब comment बॉक्स में देना जरूर। Shark fish. दोस्तों, जिस शार्क मछली का नाम सुनकर ही लोगों के पैर कांपने लगते हैं, उसे साउथ कोरिया के लोग ऐसे खाते हैं जैसे पिज्जा बर्गर खा रहे हों। अपने खूंखार दांतों के लिए मशहूर शार्क मछली को भी यहाँ के लोग नहीं छोड़ते। और सिर्फ इतना ही नहीं, यहाँ रहने वाले लोगों को ऐसा लगता है कि अगर वो शार्क मछली खाएंगे तो उससे उनके शरीर की हड्डियां मजबूत हो जाएंगी। इसलिए अक्सर यहाँ पर लोग शार्क मछलियों को पकड़कर उन्हें पकाते हैं और पूरा परिवार मिलकर इस खतरनाक मछली का लुत्फ उठाता है। जी जैंग। दोस्तों, केकड़ा एक ऐसा जीव है जिसे लोग पानी का कीड़ा भी मानते हैं, लेकिन फिर भी दुनिया के अलग अलग कोनों में इसे पकाकर खाने वाले लोगों की कोई कमी नहीं है। पर क्या आप जानते हैं, साउथ कोरिया के लोग तो पूरी दुनिया से एक लेवल ऊपर हैं, तभी तो वो इस केकड़े को पकाकर खाने के बजाय कच्चा ही खा जाते हैं। और इस तरह की डिश को जिजैंग कहते हैं, जिसमें सबसे पहले समुद्र से केकड़ों को इकट्ठा किया जाता है और फिर केकड़ों की टांगों को इसके शरीर से अलग करते हैं। अब इसकी खाल निकालकर एक केकड़े में दो टुकड़े किए जाते हैं, जिसके बाद एक बर्तन में अंदर पिसी हुई मिर्च, अदरक, नमक और बाकी मसालेदार चीज़ों को एक साथ मिलाकर जो पेस्ट तैयार किया होता है उस केकड़े के ऊपर लगाया जाता है ताकि उसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाए। लेकिन इस पूरे प्रोसेस में कहीं भी इस डिश को पकाने की बात नहीं की गई, क्योंकि पूरी डिश ही कच्ची खाई जाती है। और हैरानी वाली चीज़ तो यह है कि साउथ कोरिया के लोग ये मानते हैं कि ये डिश उनके शरीर को पौष्टिकता प्रदान करती है। अब ये कैसे होता है, इसका जवाब तो वही लोग दे पाएंगे, क्योंकि कच्चे मांस को इस तरह से खाना हमारे हिसाब से तो कभी भी पौष्टिक नहीं हो सकता। दावाजी। दोस्तों, साउथ कोरिया में रहने वाले लोग सुअर की चमड़ी से बनी चीजों का खाना बड़ा पसंद करते हैं और उन्हीं में से एक डिश का नाम है दावाजी, जिसे बनाने के लिए सबसे पहले तो सुअर की चमड़ी को निकालकर उसे अच्छी तरह से धोते हैं। उसके बाद अदरक, प्याज, मिर्च जैसी चीजों को छोटे छोटे टुकड़ों में काटते हैं और फिर एक बर्तन के अंदर सोया सॉस और सरसों का तेल डालकर उसे अच्छी तरह से मिला लिया जाता है। और फिर ये मसाला तैयार होने के बाद उसके अंदर सुअर की चमड़ी और बाकी की सब्जियां वगैरह डाल देते हैं। फिर इन सबको कुछ घंटों तक आग के ऊपर पकने के लिए छोड़ दिया जाता है, जिसके बाद ये अनोखी डिश बनकर तैयार हो जाती है, जो हमारे लिए तो बहुत अजीब है, लेकिन साउथ कोरिया के लोग इसे बड़े चाव से खाते हैं। मानो इससे अच्छा कोई लजीज खाना हो ही नहीं सकता।
Silk worm larvae. दोस्तों हमें पता है सिल्क वॉर्म यानी कि रेशम के कीड़ों को इस तरह से पकते हुए देख आप भी हैरत में पड़ गए होंगे, पर दोस्तों ये बात बिल्कुल सच है। जिस तरह आपको भारत के हर गली नुक्कड़ पर मोमोज का ठेला लगा हुआ मिल जाएगा, ठीक उसी तरह साउथ कोरिया में भी सड़कों पर रेशम के कीड़ों से बनकर तैयार होने वाला फास्ट food देखने को मिलता है। वैसे तो रेशम के इस कीड़े को देखकर बहुत से लोगों को उल्टी आ जाती है, लेकिन साउथ कोरिया के लोगों के लिए ये वाकई में बहुत नॉर्मल चीज़ है और आए दिन लोग इसे खाकर अपने शाम का नाश्ता या फिर रात का डिनर करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले बहुत ही बड़ी संख्या में सिल्क वॉर्म लार्वा इकट्ठा किए जाते हैं और फिर इन्हें धोकर हरी मिर्च, अदरक और नमक के साथ बाकी मसाले भी इसमें अच्छी तरह मिला देते हैं। अब ये सारी चीज़ें आपस में मिल जाती हैं तो उसके अंदर पानी डालकर कुछ वक्त के लिए पकाया जाता है और पकने के बाद ये डिश साउथ कोरिया के लोगों के मुंह में पानी लाने के लिए तैयार हो जाती है, क्योंकि इसके अंदर पाया जाने वाला प्रोटीन वहां पर बॉडी बिल्डिंग का शौक रखने वाले लोगों को बहुत ही ज्यादा अपनी तरफ आकर्षित करता है। ऑक्टोपस। अब दोस्तों आठ पैरों वाले ऑक्टोपस के बारे में तो आप जानते ही हैं। ये ना सिर्फ दिखने में अजीब होते हैं बल्कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक भी होते हैं, जो अपनी पकड़ में एक बार अगर किसी को ले ले तो उसे छोड़ने का नाम नहीं लेते। अगर इनके हाथ पैरों ने किसी को जकड़ लिया तब तो समझ लीजिए उसका अंतिम समय आ गया है। लेकिन भला साउथ कोरिया के लोगों को मौत से कहाँ डर लगता है, तभी तो ये लोग ऑक्टोपस को खाने में कोई कसर नहीं छोड़ते। यहाँ तक कि कई बार ये लोग उसे पकाना भी जरूरी नहीं समझते और जिंदा ही खा जाते हैं। पर सबसे ज्यादा हैरान करने वाली चीज तो यह है कि हर साल कोरिया में ऑक्टोपस खाने की वजह से लोगों की मौतों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, पर फिर भी इस घिनौनी चीज को खाना बंद नहीं करते ये लोग। जोकबेल। दोस्तों हम सभी जानते हैं सूअर एक ऐसा जीव है जिसे हर कोई गंदा समझता है, क्योंकि सूअर कहीं से कुछ भी खा लेते हैं, इसलिए लोग इन्हें देखकर मुंह बनाना शुरू कर देते हैं। पर दोस्तों कोरिया के लोग वाकई में गजब के हैं, जो सूअर के मांस को कम और उसकी टांगों को ज्यादा खाते हैं। जोकबेल नाम की इस डिश को बनाने के लिए सबसे पहले तो सूअर को मारकर उसकी टांग को बॉडी से अलग करते हैं और उसके बाद ठंडे पानी के सहारे सूअर की टांग को अच्छे से धोकर टांग के ऊपर जितने भी छोटे छोटे बाल होते हैं उन सभी बालों को साफ किया जाता है और सभी बाल अच्छी तरह से साफ करने के बाद एक कटोरी के अंदर अदरक, प्याज, नमक, चीनी, सोया सॉस और कुछ मसाले डालकर इन सारी चीज़ों को मिक्स करना होता है, तब जाकर ये साउथ कोरियन डिश बनकर तैयार हो जाती है। तो दोस्तों ये थी साउथ कोरिया में बनने वाली कुछ ऐसी खाने की चीज़ें जिन्हें एक आम भारतीय खाने के बारे में सोच भी नहीं सकता। अब आप इस पर क्या कहना चाहेंगे comment में बताना। इसी तरह की वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब तो कर ही देना। दोस्तों आपकी स्क्रीन पे दो और वीडियोस दिख रही हैं जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें। दोनों देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो बनी है।